Hello and welcome dear students, welcome to our channel. Students, तो आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे एक scholarship स्कीम के रिलेटेड बात करेंगे। तो बिफोर स्टार्टिंग the video मैं आप सबको बताऊंगा जो भी हमारी इस चैनल पर नए आए हैं तो हमारे चैनल को subscribe कीजिए और अपने क्लासमेट्स के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि जो भी स्टूडेंट्स जो एलिजिबल होंगे इस scholarship के लिए वो अप्लाई कर सकेंगे। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं हम। तो जो scholarship है इसका जो नाम है vivo education scholarship 2022। तो इसमें जो टारगेट स्टूडेंट्स हैं जो कि अप्लाई कर सकता है, यहाँ पे आप देख सकते हैं टारगेट स्टूडेंट जो है वो 11th class के स्टूडेंट्स हैं जो कि करंटली प्रेजेंट ईयर में 11th में पढ़ रहे हैं, तो वो इसके लिए एलिजिबल है, वो यहाँ पे ये अप्लाई कर सकते हैं। तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो यहाँ पे दिया हुआ दिया है, सबसे पहले यहाँ पे students from pan India can apply, India के जो रेजिडेंट्स होंगे वो यहाँ पे अप्लाई कर सकता है। और मिनिमम जो है सेकंड पॉइंट 80% जो उनका स्कोर होना चाहिए इन टेन इन क्लास टेंथ, तो टेंथ में उनके एटी परसेंट मार्क्स हो, होने चाहिए तो वो अप्लाई कर सकता है। और थर्ड जो है family income less than four lakhs, annual income जो है लेस देन फोर लैक्स होनी चाहिए, तो वो इस scholarship के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो इसमें बेनिफिट्स क्या है, तो बेनिफिट्स थर्ड पॉइंट यहाँ पे दिया हुआ है कि scholarship के बेनिफिट्स क्या मिलेगा। तो सबसे पहले a new vivo smartphone, एक स्मार्टफोन दिया जाएगा। दूसरा जो है cash scholarship of INR five hundred fifteen hundred, एक तो स्मार्टफोन यहाँ पे मिलेगा, दूसरा फिफ्टीन हंड्रेड जो है वो uh, दिया जाएगा जो भी इसके लिए सिलेक्ट होंगे स्टूडेंट्स। तो अप्लाई के लिए डॉक्यूमेंट्स जो यहाँ पे रिक्वायर्ड है, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको यहाँ पे अप्लाई करने के लिए रेडी रखने हैं, वो तो सबसे पहला आधार कार्ड के डिटेल्स जो है वो देने हैं, प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी जो है कोई भी कार्ड जो है वो आपको प्रूफ देना है, एंड प्रूफ ऑफ एड्रेस जो है वो देना होगा। उसके लिए आप आधार कार्ड का इस्तेमाल कर सकते हो। तो यहाँ पे फोर्थ नंबर पे बैंक कॉपी का पासबुक जो है उसका एक फ़ोटो कॉपी जो है वो आपको देना पड़ेगा। टेंथ का बोर्ड मार्कशीट जो है वो भी रेडी रखना है आपको। एंड इसके बाद जो है इनकम सर्टिफिकेट जो है वो भी आपको यहाँ पे डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड है जो कि इसके लिए आपको लगेगा। एंड इसके बाद जो है करंट ईयर जो चल रहा है उसका जो फ़ीस स्ट्रक्चर का जो रिसिप्ट है एलेवेंथ क्लास का या ट्यूशन फ़ी का रिसिप्ट जो है वो भी यहाँ पे आपको देना पड़ेगा। और इसके बाद bonafide certificate from the school college, आप जिस स्कूल में पढ़ रहे हो कहाँ पे पढ़ रहे हो तो उस स्कूल की बोनाफाइड सर्टिफिकेट जो है वो इसके लिए आपको देने पड़ेगा। तो ये सारे जो डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे आप देख रहे हैं आपकी स्क्रीन पे नज़र आ रहे हैं, ये इसके लिए जो है डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड है। तो अप्लाई किस तरह से करना है आपको और अप्लाई कहाँ पे करना है तो वो भी यहाँ पे ज़रा देखिए। अप्लाई जो है आपको how can you apply, तो यहाँ पे वेबसाइट दिया हुआ है, तो इस वेबसाइट पे आप जाके अप्लाई कर सकते हैं, या डायरेक्टली आप जो है vivo educational scholarship जो है ये आप सर्च करेंगे गूगल में तो आप इस वेबसाइट पे आ जाएंगे। तो वहाँ पे सारी डिटेल्स जो है वो आपको नज़र आएंगे, किस तरह से हमें ये डॉक्यूमेंट्स जो है सबमिट करना है, किस तरह से ये हमें अप्लाई करना है इस scholarship के लिए। तो यहाँ पे ईमेल एड्रेस भी दिया हुआ है, तो आप इनके साथ कंटेक्ट भी कर सकते हैं। ईमेल एड्रेस यहाँ पे दिया हुआ है, तो यहाँ पे आप इनके साथ कंटेक्ट कर सकते हैं ईमेल पे। एंड इसका जो लास्ट डेडलाइन है thirteen of February two thousand twenty two इसका लास्ट डेट है। तो जो भी अलेवेंथ क्लास के स्टूडेंट्स हैं वो यहाँ पे इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो है वो आपको याद रखना है, जो है इंडिया के रेजिडेंट्स होने चाहिए, एट्टी परसेंट जो है वो आपका टेंथ में मार्क्स होने चाहिए, एंड फैमिली इनकम जो है लेस देन फोर लैक्स होने, तो वो आप अप्लाई कर सकते हो। तो तो ये था scholarship स्कीम जो कि vivo education scholarship 2022 की तरफ से है। तो इस वीडियो को अपने जो भी क्लासमेट्स होंगे अलेवेंथ क्लास के स्टूडेंट्स के साथ शेयर कीजिए ताकि वो अप्लाई कर सकते हैं, जो भी एलिजिबल होगा और इसका बेनिफिट ले सकता है। Thank you. हमारे वीडियोस को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा।